नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप जैन, पुराने नोट और सिक्कों का बायर। स्वागत करता हूं हमारे इस यूट्यूब चैनल में। जी हां बायर बहनों, अगर आप लोगों के पास प्राचीन काल से जुड़े पुराने नोट या पुराने सिक्के और बायर बहनों आप लोग उन पुराने नोट और सिक्कों को घर बैठे बेचना चाहते हैं या फिर आप लोग उन पुराने नोट और सिक्कों को बेचने की कोशिश कर रहे हैं परंतु अभी तक आप लोगों के नोट और सिक्के नहीं बिके हैं, तो भाई और बहनों आज आप लोग बिल्कुल ही सही वीडियो पर आ चुके हैं, क्योंकि भाई और बहनों इस वीडियो के माध्यम से आज आप लोगों के घर बैठे नोट और सिक्के बिकने वाले हैं। तो भाई और बहनों आखिरकार आप लोगों को अपने पुराने नोट और सिक्के किस प्रकार से बेचना होगा, इसके बारे में सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। इसलिए भाई और बहनों आप लोगों से निवेदन है कि इस वीडियो को लगातार और बिना स्किप किए हुए देखते रहेगा। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को बीच में स्किप कर दिया और पूरा नहीं देखा तो आप लोगों को सारी जानकारी समझ में नहीं आएगी और आप लोगों के नोट और सिक्के भी नहीं बिकेंगे। क्योंकि भाई बहन आज की इस वीडियो में मैं एग्जीबिशन के बारे में और पुराने नोट और सिक्कों के बारे में सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। यहाँ पर जो आप लोगों को सही तरीके से यहाँ पर जो इसी इसी वीडियो में आप लोगों को जानकारी बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को ध्यानपूर्वक जरूर देखिएगा। एग्जीबिशन के बारे में बताने वाला हूं कि भारत के कौन कौन से शहर में कौन सी डेट को एग्जीबिशन लगेगा और कितने बजे तक, कितने बजे से कितने बजे तक एग्जीबिशन लगेगा, इसके बारे में आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को विस्तार से बताने वाले हैं। इसलिए भाई बहनों आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। कल है जो दिल्ली में एग्जीबिशन लगेगा, दिल्ली के एग्जीबिशन में जाकर आप लोग अपने पुराने नोट और सिक्के बेच सकते हैं। लेकिन भाई बहनों आप लोग एग्जीबिशन में नहीं जा सकते, आप लोगों को पता नहीं चलता कि किस प्रकार से एग्जीबिशन में जाकर नोट और सिक्के बेचना बेचना है। तो भाई बहनों मैं आप लोगों को बता देता हूं कि आप लोग मेरे से कांटेक्ट करके आप लोग अपने पुराने नोट और पुराने सिक्के जो घर बैठे भी बेच सकते हैं। जी हाँ भाई बहनों आप लोगों ने बिल्कुल ही सही सुना है, आप लोग अपने पुराने नोट और पुराने सिक्के हैं जो घर बैठे भी बेच सकते हैं। यहाँ पर जो आप लोगों ने अभी तक यूट्यूब पर बहुत ही सारे वीडियो देखे होंगे, यहाँ पर जो आप लोग यूट्यूब पर वीडियो देखकर या फिर कमेंट में से नंबर लेकर भाई और बहनों आप लोग कॉल करते हैं तो वो लोग हैं जो आप लोगों से पैसे मांगते हैं। और भाई और बहनों कई लोग ऐसे होते हैं जो पैसे दे देते हैं, फिर वो लोग हैं जो उनके पुराने नोट और सिक्के भी नहीं खरीदते। इसलिए भाई बहनों मैं आप लोगों को बता देता हूं कि वो लोग बिल्कुल फ्रॉड लोग होते हैं, आप लोगों से पैसे ले लेते हैं फिर आप लोगों के नोट और सिक्के भी नहीं खरीदते। इसीलिए भाई बहनों आप लोगों को किसी भी प्रकार से किसी को भी पैसा नहीं देना होगा, वो लोग बिल्कुल फ्रॉड लोग होते हैं। यहाँ पर जो आप लोग सही तरीके से और बिना पैसे दिए हुए नोट और सिक्के बेचना चाहते हैं तो आप लोग मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप लोग ऐसे बाहर से कांटेक्ट करिएगा जो यहाँ पर जो घर बैठे बिना पैसे लिए हुए नोट और सिक्के खरीदते।
तो भाई बहनों आगे इस वीडियो में मैं मेरे खुद के नंबर और कई सारे बायरों के contact number देने वाला हूं, जो सही तरीके से नोट और सिक्के खरीदता हो और बिना पैसे लिए हुए घर बैठे यहाँ पर जो खरीदता हूँ। खुद मैं एक खुद बायर उन पुराने नोट और सिक्कों का यहाँ पर तो मैं मेरी पूरी टीम में जो आप लोगों के घर तक भेज दूंगा और आप लोगों के नोट और सिक्के जो घर बैठे खरीदेंगे, क्योंकि बायर बहनों मेरी पूरी टीम में जो पूरे भारत में फैली हुई है। अगर आप लोग भारत के किसी भी राज्य में रहते हैं तो आप लोग अपने पुराने नोट और पुराने सिक्के जो मेरे से कांटेक्ट करके घर बैठे बेच सकते हैं। तो भाई और बहनों चलते आज का वीडियो शुरू करते हैं। आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी नोट और सिक्कों के बारे में बता देते हैं कि आप लोगों के पास प्राचीन काल से जुड़े कौन कौन से नोट और सिक्के होने चाहिए और भाई बहन उन नोट और सिक्कों में ऐसी क्या खासियत है जिनकी वजह से यहाँ पर जो लाखों रुपए में कीमत दी जा रही है और ऐसे कौन कौन से नोट और सिक्के हैं जिनकी वजह जिनकी यहाँ पर जो कीमत है लाखों रुपए में दी जा रही है। ये सारी जानकारी जानने के लिए आप लोग वीडियो को लगातार देखते रहिएगा। तो भाई और बहनों चलते आज का वीडियो शुरू करते हैं। आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी बता देते हैं। लेकिन भाई और बहनों आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को थोड़ा सा लाइक ज़रूर करें। लाइक करने के साथ साथ आप लोग हम नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा आप लोगों के पास प्राचीन काल से जुड़े कौन कौन से नोट और सिक्के हैं और आप लोग भारत के किस शहर में या फिर या फिर किस जिले में या फिर किस राज्य में रहते हैं। आप लोग इतना काम कर लेंगे तभी आप लोगों के नोट और सिक्के घर बैठे बिकेंगे। तो भाई और बहनों चलते आज का वीडियो शुरू करते हैं।
भाई और बहनों अब बात कर लेते हैं प्राचीन काल से जुड़े पुराने नोट और सिक्कों के बारे में। आगे इस वीडियो में ऐसे पुराने नोट और पुराने सिक्के बताऊंगा जिनकी कीमत है जो आप लोगों को घर बैठे लाखों रुपए में मिलने वाली है। तो भाई और बहनों ऐसे कौन कौन से नोट और सिक्के हैं जानने के लिए आप लोग एक बार इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, ताकि आप लोगों को सारी जानकारी समझ में आ जाए और आप लोगों को बायर के contact number भी मिल जाए और आप लोग घर बैठे आसानी से नोट और सिक्के बेच सकते हैं। तो भाई और बहनों पहले सिक्के की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो पांच रुपए वाला, जी हाँ भाई और बहनों आप लोगों को स्क्रीन पर पांच रुपए वाला पुराना सिक्का दिखाई दे रहा है। इस प्रकार का आप लोगों के पास यहाँ पर जो पुराना सिक्का है, अशोक स्तंभ का भी फोटो है और यहाँ पर जो बड़े अक्षरों में पांच लिखा हुआ है और यहाँ पर जो अशोक स्तंभ के यहाँ पर जो जस्ट नीचे यहाँ पर जो सत्य में जयते लिखा हुआ है। इस प्रकार की यहाँ पर जो डिजाइन भी बनाई हुई है और भाई बहनों यहाँ पर जो इस प्रकार का आप लोगों के पास ये सेम सिक्का होना चाहिए। अगर आप लोग इस सिक्के को बेचना चाहते हैं या फिर बेचने की कोशिश कर रहे हैं, अभी तक आप लोगों का ये सिक्का नहीं बिका है तो भाई बहनों आज आप लोग बिल्कुल ही सही वीडियो पर आ चुके हैं। और भाई बहनों यहाँ पर जो इस सिक्के की कीमत की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर जो आप लोगों को इस सिक्के की कीमत है कीमत है जो पांच लाख रुपए घर बैठे मिलेगी।
जी हाँ भाई बहनों, ये सेम सिक्का होना चाहिए। अगर आप लोगों के पास ये सेम सिक्का है तो आप लोगों को घर बैठे यहाँ पर जो इस सिक्के की कीमत है जो पाँच लाख रुपए आसानी से मिल सकती है। तो भाई बहनों, आप लोग ये सिक्का बेचना चाहते हैं तो वीडियो में बने रहिए। ऐसे सिक्के 10 लाख कलेक्शन में चाहिए, मतलब यहाँ पर जो इस, इस सिक्के की फुल डिमांड है, इस प्रकार के सेम सिक्के जो 10 लाख कलेक्शन में चाहिए। तो भाई बहन आज ही घर बैठे बेचो, मतलब आप लोग यहाँ पर जो गरीब हैं, आप लोगों के पास पैसे नहीं है और भाई बहन आप लोग एग्जीबिशन में नहीं जा सकते, तो ये यहाँ पर जो इस प्रकार के सिक्के और नोट है जो आप लोग अपने घर बैठे बेच सकते हैं। तो भाई बहन अगर आप लोगों के पास इस प्रकार का सिक्का है तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और भाई बहन अगले इस नोट की बात कर लेते हैं तो पांच रुपए वाला ट्रैक्टर वाला नोट। जी हाँ भाई बहन, इस नोट के बारे में आप लोगों ने बहुत ही बार सुना होगा और यूट्यूब पर बहुत ही सारे वीडियो देखे होंगे और आप लोगों को लाखों करोड़ों रुपए में कीमत बताते होंगे, परंतु आज आज की इस वीडियो में आप लोगों को बिल्कुल ही सही कीमत बताई जाएगी और आप लोगों के घर बैठे नोट और सिक्के खरीदे जाएंगे। और भाई बहन यहाँ पर जो इस प्रकार का ट्रैक्टर वाला पाँच रुपए वाला पुराना नोट है तो यहाँ पर जो आप लोगों के पास है और आप लोग इस नोट को बेचना चाहते हैं तो भाई बहनों आज आप लोग बिल्कुल ही सही वीडियो पर आ चुके हैं, क्योंकि भाई बहनों यहाँ पर जो इस नोट की कीमत है जो आप लोगों को पंद्रह लाख से लेकर तीस लाख रुपए के बीच में आसानी से मिल सकती है। तो भाई बहनों किस किस प्रकार से मिलेगी, इस सिक्के में ऐसी क्या खासियत है जिनकी वजह से यहाँ पर जो पंद्रह लाख से तीस लाख रुपए के बीच में आप लोगों को आसानी से कीमत मिल रही है। तो भाई बहनों यहाँ पर जो आप लोग सीरियल नंबर पर ध्यान दें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सीरियल नंबर सात सौ छियासी, यहाँ पर एक दो तीन, यहाँ पर ट्रिपल जीरो सीरियल नंबर वाला पाँच रुपये वाला ट्रैक्टर वाला नोट आप लोगों के पास पाया जाता है। तो आप लोगों को इसकी कीमत है जो तीस लाख रुपए आसानी से मिल सकती है। और बैर बैर तो सात सौ छियासी सीरियल नंबर वाला नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर जो आप लोगों के पास सीरियल नंबर वाला पाँच सौ रुपये वाला ट्रैक्टर वाला नोट पाया जाता है तो इसकी कीमत है जो आप लोगों को यहाँ पर बीस हज़ार से लेकर यहाँ पर जो चालीस हज़ार चालीस हज़ार रुपये के बीच में मिल सकती है। तो भाई और मैंने इस प्रकार का आप लोगों के पास यहाँ पर जो पुराना नोट है तो आप लोग यहाँ पर जो घर बैठे बाहरों से कांटेक्ट करके बेच सकते हैं। तो भाई बहनों इस प्रकार का यहाँ पर जो नोट है तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, इसको किस प्रकार से बेचना होगा इसके बारे में सारी जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। और भाई बहनों अगले सिक्के की बात कर लेते हैं तो पच्चीस पैसे वाला गेंडे साहब वाला। जी हाँ भाई बहनों अगर आप लोगों के पास है यहाँ पर जो गेंडे साहब वाला पच्चीस या पच्चीस पैसे वाला या आप लोगों के पास तो पुराना सिक्का है और भाई बहनों आप लोग इस सिक्के को बेचना चाहते हैं, ये सेम सिक्का होना चाहिए, इसके अलावा कोई सिक्का नहीं होना चाहिए। इस प्रकार के गेंडे की साफ बनी हुई है और यहाँ पर जो पीछे अशोक स्तंभ का भी फोटो है और यहाँ पर बड़े अक्षर में पच्चीस लिखा हुआ है। अगर आप लोगों के पास इस प्रकार का पच्चीस पैसे वाला गेंडे साहब वाला पुराना सिक्का पाया जाता है तो भाई बहनों आप लोग इस सिक्के को घर बैठे बेचकर लखपति भी बन सकते हैं। जी हाँ भाई बहनों इस सिक्के की कीमत है जो आप लोगों को दस लाख से लेकर यहाँ पर जो बारह लाख रुपए के बीच में आसानी से मिल सकती है। तो भाई और बहनों, इस प्रकार का आप लोगों के पास तो प्राचीन काल से जुड़े पुराना पुराना सिक्का है तो आप लोग यहाँ पर जो घर बैठे बेच सकते हैं। और यहाँ पर जो आप लोगों को स्क्रीन पर बायरों के contact number दिखाई दे रहे हैं, इस contact number पर आप लोग कांटेक्ट करके आप लोग अपने पुराने नोट और पुराने सिक्के जो घर बैठे बेच सकते हैं। तो भाई बहन आप लोग मैंने यहाँ पर जो जितने भी पुराने नोट और पुराने सिक्के बताए उनमें से आप लोगों के पास किसी भी प्रकार के पुराने नोट और पुराने सिक्का है या फिर उनके अलावा भी पुराने नोट और पुराने सिक्के आप लोगों के पास पाए जाते हैं, तो आप लोग भी घर बैठे इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप लोग अपने पुराने नोट और पुराने सिक्के जो बेच सकते हैं। तो भाई बहन आप आप लोगों के पास मैंने बताया उनमें से आप लोगों के पास है तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। तो भाई बहनों आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।